इस साल भाइदूज को लेकर लोगों के बीच में काफी confusion बना हुआ है ऐसे में कुछ लोगों का कहना है कि इस साल भाइदूज 26 October को है तो कुछ का कहना है कि 27 October को है बता दे कि भाई दूज का तेवहार दिवाली के बाद कार्तिक मास के सुकल पक्ष के दुइतितिति को मनाया जाता है एक निस पार ये तेवहार दो दिन होने की वज़े से लोगों को यह समझने में मुश्किल हो रही है कि उन्हें किस दिन ये तेवहार करना चाहिए इसका सुब्मूरत क्या है चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि भाई दूज का सुब्मूरत क्या है यह किस दिन है और इससे जुरी कुछ अन्या बाते आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस साल कार्तिक सुकलत दूज तिथी 26 और 27 ऑक्टूबर दोनों दिन रहेगी ऐसे में इसकी सुरवाद 26 ऑक्टूबर को दोपहर 243 से होगी जो 27 ऑक्टूबर को 12-45 में खत्म होगी वहीं अगर हम इसके सुब मूरत के बारे में बात करें तो जो तीशियों के नुसाद 26 ऑक्टूबर को पूझा और तिलग करने का सुब मूरत दूज तिथी प्राडम होने के बास से 33 तक बना रहेगा इस दिन दोपहर 1.57 से 2.42 तक विजय मूरत और साम 5.41 से 6.7 तक गोदुली मूरत रहेगा इसमें से किसी भी मूरत में बहन अपने भाई को तिलग कर सकती है वहीं अगर उन लोगों की बात करें जो 27 ओक्टूबर को भाई दूज मनाने वाले हैं वे सभी सुबह 11.07 से 2.12.45 तक भाई दूज मना सकते हैं बता दे कि सनातन धन की माने तो उनके अनुसार भाई दूज के दिन भाई अपनी बहन के घर जाकर भोजन करते हैं और उनसे तिलक करवाते हैं और इसके बदले में भाई अपनी बहन को उपहार के रूप में कुछ न कुछ जरूर देते हैं लोगों का ऐसा मानना है कि भाई दूज के दिन अगर बहन अपने भाई को तिलक लगाती है तो उनसे उनके भाई का भाग्योदय होता है और साथ ही अकाल मृत्यू का संकर टलता है चलिए अब हम आपको जोतीश्यू के अनुसार भाई दूज की पूजा विधी के बारे में जानकारी देते हैं भाई दूज पर बहने सुव मूरत का ध्यान रखते वे आरती की थाल तयार करती है जिनमें कुम-कुम, अक्छत, चंदन, जल, मिठाई, फल और फूल होते हैं भाई को तिलक करने के लिए उन्हें पुर्व दिसा में बैठाएं और उन्हें तिलक करें तिलक करने के बाद भाई को मिठाई खिलाएं और आरती उतारें सभी चीजों के बाद अंत में भाई अपनी बेहन को उपहार देता है और रख्चा करने का बचन करता है आज के लिए इतना ही धन्यवाद